Hello friends, स्वागत है आपका हमारे चैनल Indian Advanced Studies में इस वीडियो में हम लोग APPGECET 2021 के बारे में डिसकस करेंगे जिसमें हम लोग Eligibility, Exam, Patterns, Labors, Admit Card, Result, Counseling और Admission Process के बारे में डिसकस करेंगे तो सबसे पहले आपको किसी भी browser में कैसे open करना ये important है आपको मालूम होना चाहिए तो किसी भी browser में आप google.com open करें और वहाँ पे search करें APPGECET 2021 और उसके आगे लिखें IAS paper IAS paper एक ऐसी website है जहाँ पे APPGECET 2021 से related हर एक information आईगी ये important keyword है आपको लिखना जरूरी है IAS paper ये लिखना है हर एक keyword के आगे APPGECET 2021 के जैसे आप इसे search करेंगे यहाँ पे आपको दिख जाएगा exactly सही information ये वाली ये 2020 का है इसे देखने की ज़ुरत नहीं है ये last year वाला है हमें इस साल का देखना है तो APPGECET 2021 इसे open करेंगे आप तो ये open हो चुका है तो हम लोग इसको discuss करेंगे APPGECET 2021 application form date, searchability, patterns, syllabus और बहुत सारी चीज़े हैं जो यहाँ पे heading में नहीं है पर अंदर body में आपको मिलेगी हर एक चीज को शुरू करूँगा हर एक चीज को ऊपर से लेके शुरू से लेके last तक discuss करूँगा तो सबसे पहले आंदरप्रदेश आंदरा यूनिवर्सिटी विशाखा पत्नम वाली कंड़क करती है APPGECET 2021 बहाफ पे आंदरप्रदेश council of higher education APCHE के दौरा APCHE guide करता है आंदरप्रदेश यूनिवर्सिटी को कि आप APPGECET कंड़क कर लेजे हमारे बहाफ पे हर साल APPGECET यानि आंदरप्रदेश उके उसे बता देता हूं मैं आपको क्या होता है उसका full form सबसे पहले जो form आया इसे जरूर भर लें यह form जो है काफी important है यहाँ पे आपको full name आपका email ID आपका contact number आपका शहर कौन से शहर से हैं जैसे आप गुंटूर से हैं आप गुंट कौन सा कोर्स कॉम्टीट हुए जिसे आपने ग्रेजुशन किया तो ग्रेजुशन सेलेक कर लिया आपने और गेट फ्री कांसलिंग पर क्लिक कर देना गेट फ्री कांसलिंग पर क्लिक करेंगे आप तो क्या होगा आपको callback आजाएगा और SMS आएगा जैसे कोई भी updates आएग APCHE का entrance आपने दिया तो आप अलग-अलग various professional postgraduate courses में admission ले पाएंगे आंदर प्रदिश स्टेट के अंदर आप admission लेंगे जैसे ME, Mtech, M Pharma, Pharma, D courses के अंदर जो offer होते हैं इस entrance examination के तो अगर आप students चो हैं वो admission GPAT और GATE 2021 के score पर भी ले सकते हैं यहाँ पर link आ जाएगी आप description में link है उसे open करें और इस page पर आप आएंगे और सारे details को check कर पाएंगे सबसे पहले dates का discuss कर लेते हैं APPGCAT 2021 की important dates important dates जो है वो शुरू करने से पहले यहाँ पर tentative dates दी गई है तो मैं आप से request करूँ कि description में link है उसे open करना है आपको और उसे bookmark कर लेना है यहाँ पर आके bookmark कर लेना है जैसे ही आपने bookmark किया इस page को आपको timely open करना है जैसे ही क्योंकि कई last year के बार बताता हूं कई बार क्या रहा है कि आप description में जो link है उसे open करें और kindly check करने है पूरा का पूरा चीज और check करने के बाद आप check कर पाएंगे कि timely उसे open करना है रोज open करना है कितना देर लेगा not more than 30 seconds but क्या होगा कि उससे आप अप्रूड रहेंगे अब start जो है starting application form की होगी first week of March 2021 में last date submission की application form की late fees के बाद second week of April 2021 admit का release होगा last week of April 2021 और APPGCET 2021 का exam conduct के जागा first week of May 2021 में answer की release होगी first week of May 2021 और result declare होगा second week of May 2021 में counseling की जो date है वो start होगी second week of August 2021 अब बात कर लेते हैं APPGCET 2021 के application form की application form की हर एक detail यहाँ पर दी गई है A to Z detail दी गई है timely सारे चीज़े हैं आपको check करनी है हर एक चीज़ जहाँ भी दी गई है सब कुछ check कर लें step by step guide भी है तो application की बारे में discuss कर लेते हैं application form कैसे भरना यह सारे चीज़े हम लोग इस section में discuss करेंगे application form release होगा online mode में सारे students application form भर पाएंगे first week of March 2021 से students application correction अगर कुछ भी करना चाहते हैं तो वह correction शुरू होगा second week of April 2021 students को सारे डिल्स भरनी होगी जैसे आपका personal details, educational details, address, communication details आपको correct email id और mobile number provide करना होगा क्योंकि सारे डिल्स आपको उसी पर मिलेगी आप यह चीज़ फॉर्म जरूर भर ले यहां पर जो callback वाला section है इसको form जरूर भर ले आपने पहले भर लिया रहेगा तो जरूरत नहीं है नहीं भरा है आपने तो यह जरूर बर ले because आपको वहीं पर SMS वेगरा सारे चीज़ आएंगे application form जो है आप first week of April 2021 तक भर सकते हैं बिना late fees दिये हुए अगर आप late fees के साथ बरना चाहते हैं तो second week of April 2021 तक भरेंगे description मिल लिंक है यहीं पर आना है आपको इसी page पर application के link मिल जाएगी आपको आपको आदार काड़ जो है वह एक important document है आपको लेके रखना है application form बढ़ते वक्त आपको scan document upload करने होंगे जैसे आपका signature आपका photograph वह भी JPG या फिर JPEG format में ही आपको upload करना है print out जरूर निकालने application form का confirmation page का print out निकालने जिससे आप future में use करेंगे एक चीज़ होर है कि application correction facility को मिलती है पर make sure आप correctly भरें application form correctly भरें carefully भरें कोई गलती ना करें अब application fee की detail कर लेते हैं पता तो AP, PG, CET के application fee आप online भरते हैं सारे students online भर सकते हैं कोई भी students offline नहीं भरेगा क्यों यहां पर detail दी गई है application fee की category वाइस तो वसारे चीज़े आप देख लें तो OC और BC candidates के लिए 1000 fees है यानि general category, open category के लिए और reserve category के लिए SCST के लिए 500 रुपीज application fee है अब यहां पर AP, PG, CET की eligibility criteria दी गई है तो eligibility criteria सबसे important चीज़े students को मालूम होना चाहिए कि eligibility criteria क्या है कई बेर ऐसा होता है कि students को मालूम ही नहीं होता है eligibility criteria क्या हो और वो application form बढ़ देते हैं और later on stage में क्या होता है उनकी application reject कर दे जाता है तो description में link है वहाँ पर आपको आना है और यहाँ पर eligibility criteria पर click करना है एक नया page खुलेगा और फिर आप check कर पाएंगे कि पूरी eligibility criteria क्या है वैसे मैं short में आपको बतानी की पूरी कोशिश करूँगा पर make sure कि आप description में link है उसे open करें और बुकमार भी कर लिए उसे timely open करके पूरा detail आप पढ़ लिए eligibility criteria आपके पास nationality जो है इंडी nationality होने चाहिए domain style certificate होना चाहिए आपके आपास आंधरप्रदी स्टेट का marking criteria के बात करें तो आपके पास 50% marks होना चाहिए जनल के लिए 45% marks होना चाहिए आपके पास reserve category वालों के लिए qualification के बात करें तो आपके पास B.Tech का degree होना चाहिए B Pharma का degree होना चाहिए या फिर equivalent degree होना चाहिए किसी भी recognized university से fitness certificate भी आपके पास होना चाहिए appearing student क्या होते है अगर आप final year में है B.Tech के तो भी आप eligible ने apply करने के लिए या फिर graduation के final year में है तो भी आप eligible ने apply करने अपके लिए scorecard आपके पास gate का scorecard होना चाहिए या फिर GPED का scorecard होना चाहिए या फिर APPGECET का scorecard होगा कोई भी रहेगा आप apply कर सकते हैं अब बात कर लेते हैं APPGCET 2021 के exam pattern की APPGCET 2021 का exam pattern आपको help करेगा इस चीज में कि आप ज़्यादा सज्यादा mark score कर पाए इलाबरेट कर पाएं details को कि कौन से section को कितना time देना है और किस section के लिए कितना समय देगने के बाद कितना आप mark secure कर सकते हैं क्या overview होगा यह सारे details अम लोग exam pattern में देख लेते हैं तो mode of exam जो है वो online mode होगा यानी CBT mode का exam का duration 120 minutes होगा यानी 120 minutes होगा यानी 120 minutes यानी कितना होता ह 2 hours अब types of questions जो है इसमें total MCQs होंगे multiple type questions होंगे language examination के English में होगी marking scheme के बात करें तो एक marks मिलेगा हर एक correct answer के लिए और negative marking इसमें नहीं है अब बात करते हैं APPG CET 2021 के syllabus की syllabus देखिए हर एक course का अलग अलग वैरी करता है तो syllabus के लिए आपको description में लिंक है यहाँ पे आना है और complete syllabus चेक करना है पर मैं आपको description यहीं पर थोड़ा से syllabus देने की कोशिश करूँगा अगर आप M Pharma के लिए तो आपका syllabus जो है वो based होगा B Pharma के उपर अगर आप M Tech या ME के लिए तो आपका syllabus जो होगा वो B E के उपर depend करता है तो अगर आप जिस भी branch से किये हैं उस branch के उपर depend करत जैसे civil engineering, electrical engineering, chemical engineering इन सारे चीज़ों कर लेता हूँ बागी बहुत सारे branches है जो इसका नहीं है आप make sure कि आप description मिली कि वहाँ पर जाके सारे अलग अलग branches का category चेक कर लें और अलग अलग syllabus चेक कर लें तो civil engineering के लिए structural engineering का syllabus जोगा उसमें concrete, structure, mechanics, structural analysis, structure, steel ये सारे चीज़े होगी engineering mathematics हो केंदर differential equation, numerical methods, calculus, complex variables, linear algebra ये सारे चीज़े होंगी, water resource and transportation, engineering होगी, hydrology, noise pollution, traffic engineering, air pollution, irrigation, water requirement ये सारे चीज़े होंगी अब electrical engineering के बात करे तो electrical engineering के बात करे तो electrical engineering के अंदर electrical and electronics measurement, signal and system होगा, power and electronics होगा, power and electronics होगा, power and electronics and drives, power system, control system, electric mechanics, electric circuit, and field, analog and digital electronics, electronics, mathematics के अंदर complex variables, numerical methods, probability and statistics, linear algebra ये सारे चीज़े होगी होगी chemical engineering के अंदर heat transfer, chemical technology, process of calculation and thermodynamics, chemical reaction engineering, plant design and economics, fluid mechanics, mass transfer, महीं पर engineering mathematics के अंदर probability and statics, complex variables, numerical methods, linear algebra, calculus, differential calculus equation ये सारे चीज़े होगी अब बात कर लें, preparation tips की, preparation tips इसलिए important है क्योंकि इससे एक hierarchy उत्पन होती है, क्योंकि इससे आप ज़्यादा ज़्यादा marks secure कर पाते हैं, अच्छे preparation tips आपने follow किया तो अच्छे marks आएंगे, अच्छे marks आएंगे तो अच्छा placement होगा, अच्छा placement होगा, अच्छा college मिलेगा, अच्छा कारियर, अच्छा करियर मतलब अच्छी पढ़ाई, अच्छी पढ़ाई, अच्छी पढ़ाई, मतलब family, खुछ, family, खुछ, मतलब आप खुछ, ओके तो यह सारी चीज़े हैं, prepare करने के लिए आपके पास एक अच्छा सा time table होना चाहिए, जिससे regularly आपको follow करना, correct साइबस और exam pattern आपको मालू होने चाहिए, basic concept starting में ही आप clear कर लें, course subjects के, short notes बनाव से regularly follow करें, solve करें, previous year question papers or sample papers, और frequently questions, जो भी पुछ जाते हैं, उसे mark करें, उसे पढ़ाई करें, और healthy खाना खाए, regular workout करें, अब बात कर लेते हैं, APPGCET 2021 के admit card की, तो admit card इसलिए important होता है कि students को मालू होने चाहिए कि admit card कैसे निकले, cop आएगा, कैसे भरना है, admit card की सारी details आपको कैसे चेक करनी, admit card online आएगा, student download कर पाएगा, admit card official website से, अपने login credentials का use करके, admit card download कर सकते हैं, आप last week of April 2021 से, admit card जो है, important document है, जो आपको government ID proof के साथ लेके जाना है, कोई भी student बीन admit card के exam hall में न PGECET 2021 के answer की की, तो जो answer की है, वो release होगा exam के बाद, exam के बाद official website पे आप online mode से check कर पाएंगे, answer की download करने के लिए आपको login credentials का use करना है, answer की release होगा, कुछ ही दिन बाद जैसे exam होगा, answer की सारे correct answer को contain करेगा, जो भी questions पूछे गया रहेंगे, AP PGECET 2021 के entrance examination में, answer की आपको help करे estimated marks पता करने में कि आपके ने कितने marks secure की है, final answer की आपकी release की जाएगी, जैसे ही अगर किसी ने objection raise कर दिया, तो final answer की release की जाएगी, अगर objection सही पाया गया तो, अब बात कर लेते हैं, AP PGECET 2021 के result की, तो AP PGECET 2021 के result की, तो AP PGECET 2021 का result जो है official website पे publish होगा second week of May 2021 में, candidates check कर पाएं वही बच्चे चेक कर पाएंगे result जिन्होंने officially exam दिया है, जाकर center पे गए थे और exam दे के आए, result के साथ साथ rank card भी announce हो जाएगा, result के साथ साथ result का ज़रूर प्रिंट आउट निकालने जिसे आप future में use करेंगे, merit list और cutoff भी release हो जाएगी, अब बात कर लेते हैं, AP PGECET 2021 की result के बाद candidates check कर पाएंगे cutoff official website पे online mode से, AP PGECET 2021 का cutoff जो होता है, वो minimum marks होता है, जो student को obtain करना पड़ता है, तभी वो admission ले पाएंगे, अलग-अलग colleges के अंदर, उनके cutoff के ऊपर उन्हें बुलाया जाएगा counseling round के लिए, AP PGECET 2021 के लिए अलग-अलग होता है, और different category के लिए यह सारी चीज़ें आप online ही चेक करना है, आपको अपने login credentials का use करके, अब बात कर लेते हैं, AP PGECET 2021 की counseling के, तो AP PGECET 2021 का counseling start होगा second week of August 2021 में authority, और आइस करेगी separate counseling procedure, AP PGECET counseling GPOAT और gate, यह सारी GPAD और gate सबका अलग-अलग counseling start होता है, AP PGECET counseling जो हो checklist process से होती है, जैसे checklist है यह process की जैसे verification documents का होता है, seat allotment होता है, payment fee करना पड़ता है, इस सारी चीज़ें होती है, अपने original documents और certificates आपको लेकर आना है counseling date के दिन, सारे details आपको verify होगी, उन्हीं बच्चों counseling के लिए participate करना है, जिनका नाम cutoff में आया, जो बच्चे cutoff नहीं पापा है, उन्हें counseling के लिए नही certificate mark sheet और APPGCET 2021 का rank card, और एक चीज़ और है, अगर कोई आपको doubt है, तो यहाँ पे आप नीचे description में link है, वहाँ पे comment करने, आपका email ID, आपका role number लिखने, email ID और आपका कोई concern है, यह लिख दे, और यह submit करने का राद क्या होगा, कि आपका form submit हो जाएगा, मतलब आपकी query submit हो ज subscribe करें, like करें, अगर यह video पसंद आई, तो description में link है, उसे open कर ले, मेरा सुझाओ यह है, कि Google में आपको लिखना है, APPGCET 2021, और उसके आगे लिखना, IS paper, फिर आपको किसी page पे आना है